नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsroomPost पर। मैं हूं आपके साथ प्रशांत भारद्वाज। आज 10 फरवरी की तारीख है और वो दिन आ गया है जिसका बेसब्री से उत्तर प्रदेश के लोगों को इंतज़ार था और उससे भी ज़्यादा बेसब्री से उन नेताओं और उन जनप्रतिनिधियों को इंतज़ार था जो अपनी अपनी सीट पर आज दम भर रहे हैं, जीत का दम भर रहे हैं और पूरी कोशिशों में लगे हुए हैं। आज यूपी विधानसभा चुनाव के पहले चरण का मतदान है, फर्स्ट फेज इलेक्शन है और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो 11 जिले हैं उनमें 58 विधानसभा सीटों पर आज वोट डाले जा रहे हैं। अब तक की इस पूरे चुनावी माहौल को लेकर के क्या क्या अपडेट्स हैं, क्या क्या खबरें हैं, ये आज पूरे दिन हम लगातार आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप NewsroomPost के साथ जुड़े रहिएगा। फिलहाल मैं आपको अपडेट्स जो अब तक की हैं वो बताऊंगा, कितने परसेंटेज वोट पड़े हैं, कितने प्रत्याशी मैदान में हैं और कुल कितने मतदाता आज अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। तो यूपी विधानसभा चुनाव के पहले चरण पे आज 58 सीटों पर कुल 623 कैंडिडेट्स चुनाव मैदान में उतरे हैं। इस पहले चरण में जो कुल मतदाताओं की संख्या है वो 2.27 करोड़ है। मतदान को लेकर के सुरक्षा व्यवस्था के बेहद पुख्ता इंतजाम शासन और प्रशासन के द्वारा किए गए हैं। अब 11 जिलों की जिन जिन सीटों पर वोटिंग है एक बार उनका भी नाम आपको बता देते हैं। नोएडा, दादरी, जेवर, सिकंदराबाद, बुलंदशहर, स्याना, अनूपशहर, डिबाई, शिकारपुर, खुर्जा, खैर, बरौली, अतरौली, छर्रा, कोल, अलीगढ़, इगलास, छाता, माट, गोवर्धन, मथुरा, बलदेव, आगरा कैंट, एतमादपुर, आगरा दक्षिण, आगरा उत्तर, आगरा ग्रामीण, फतेहपुर सीकरी, खैरागढ़, फतेहाबाद और बाह सीट पर आज मतदान है। तो ये वो सभी सीटें जिन पर मतदान होना है। इसके बाद में कैराना, थाना भवन, शामली की भी सीटें हैं, काफ़ी वीआईपी सीटें हैं, ये हॉट सीटें भी आप इनको कह सकते हैं। इसके अलावा पुरकाजी, मुजफ्फरनगर, खतौली, मीरापुर, सिवालखास, सरधना और हस्तिनापुर, किठौर, मेरठ कैंट, मेरठ दक्षिण, छपरौली, बड़ौत, बागपत, लोनी, मुरादनगर, साहिबाबाद, गाजियाबाद, मोदीनगर, धौलाना, हापुड़ और गढ़मुक्तेश्वर, ये सभी वो सीटें जिन पर आज मतदान चल रहा है। और इसके अलावा जो 11 जिले हैं वो हैं शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा और आगरा। तो ये वो सभी 11 जिले जिनकी 58 सीटों पर आज मतदान हो रहा है। मतदाता भारी संख्या में आज इन सीटों पर मतदान कर रहे हैं। अब आपको एक बार बता देते हैं कि इन सीटों पर टक्कर किस किस के बीच में है। तो आगरा ग्रामीण सीट की अगर बात करें तो यहाँ बीजेपी की तरफ से बेबी रानी मौर्य और उनके सामने किरण प्रभा जो हैं बीएसपी की, बहुजन समाज पार्टी की, वो खड़ी हुई हैं। इसके अलावा अतरौली सीट से संदीप कुमार सिंह बीजेपी के प्रत्याशी हैं। दूसरी तरफ दूसरी तरफ वीरेश यादव जो है वो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं। बागपत सीट पर योगेश धामा और अहमद हमीद के बीच में टक्कर है। इसके अलावा दूसरी जो एक हमारी जो अगली सीट है विधानसभा की, बुढ़ाना सीट जो मुजफ्फरनगर में आती है, वहां बीजेपी के उमेश मलिक और राजपाल सिंह बालियान जो आरएलडी की तरफ से प्रत्याशी हैं, वो इस सीट पर टक्कर है उनकी। इसके अलावा गाजियाबाद में अतुल गर्ग बीजेपी के उम्मीदवार हैं। उसके अलावा के के शुक्ला के साथ उनकी टक्कर है जो बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार हैं। हस्तिनापुर सीट पर दिनेश खटीक बीजेपी की तरफ से खड़े हुए हैं। इसके अलावा उनके सामने अर्चना गौतम जो काफी चर्चित उम्मीदवार कांग्रेस की रही हस्तिनापुर से, उनके बीच में टक्कर है। जेवर की सीट की अगर बात करें तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश की अहम सीटों में से एक है गौतम बुद्ध नगर की ये सीट है। यहाँ से धीरेन्द्र सिंह जो मौजूदा विधायक हैं बीजेपी की तरफ से, उन्हीं को टिकट दिया गया। उनके सामने जो खड़े हुए हैं अवतार सिंह भड़ाना, वो राष्ट्रीय लोकदल के कैंडिडेट हैं। इसके अलावा कैराना सीट की अगर बात करें, अगली सीट है कैराना, जहां पर बीजेपी की तरफ से मृगांका खड़ी हुई हैं और उनके सामने नाहिद हसन जो काफी विवादित और सुर्खियों में रहा नाम जिनका, वो यहां एसपी की तरफ से, समाजवादी पार्टी की तरफ से खड़े हैं। इसके बाद अगली लोनी की सीट है जहां बीजेपी की तरफ से नंदकिशोर गुर्जर खड़े हुए हैं और उनके सामने आरएलडी के कैंडिडेट मदन भैया मैदान में हैं। इसके बाद मथुरा सीट की अगर बात की जाए तो यहां से बीजेपी के श्रीकांत शर्मा जो मौजूदा विधायक हैं, उन्हीं को टिकट दिया गया है और उनके सामने कांग्रेस के प्रदीप माथुर मैदान में खड़े हुए हैं। इसके अलावा मुजफ्फरनगर जो बहुत ही हॉट सीट है पूरे पश्चिमी यूपी की, वहां पर बीजेपी के कपिल देव अग्रवाल हैं, उनके सामने सौरभ स्वरूप राष्ट्रीय लोकदल के, उनकी टक्कर है। नोएडा सीट एक और वीआईपी सीट है पश्चिमी यूपी की, वहां पर बीजेपी की तरफ से केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह खड़े हुए हैं और उनके सामने कांग्रेस की प्रत्याशी पंखुड़ी पाठक मैदान में उतरी हुई हैं। इसके अलावा सरधना की अगर बात करें तो मेरठ की ये विधानसभा सीट है, यहाँ पर बीजेपी के संगीत सोम हैं, उनके सामने राष्ट्रीय लोकदल के अतुल प्रधान उम्मीदवार खड़े हुए हैं। इसके अलावा थाना भवन जहां से जो बीजेपी के यूपी के मंत्री हैं, कैबिनेट मंत्री, वो सुरेश राणा वो खड़े हुए हैं, उनके सामने अशरफ अली राष्ट्रीय लोकदल के प्रत्याशी हैं। तो ये सभी सीटें थीं। अब यहाँ पर कुल मिलाकर के मैं आपको बताऊं तो इस बार के पहले चरण के सीटों पर 58 सीटों पर बीजेपी के कुल केंद्र जो 9 बीजेपी कैबिनेट के यूपी कैबिनेट के मंत्री हैं, वो 9 मंत्री मैदान में हैं, उनकी साख दांव पर लगी हुई है। और मतदान में जैसा कि आपको दिख रहा होगा, मतदान की आज काफ़ी मतदान को लेकर लोगों में जागरूकता है और काफ़ी लंबी लंबी कतारें पोलिंग स्टेशन के बाहर दिखाई दे रही है। मथुरा की के इस समय तस्वीरें जो आप देख रहे हैं, मथुरा से वो तस्वीरें आई जहाँ पर मौजूदा विधायक और यूपी में कैबिनेट मंत्री श्रीकांत शर्मा, उन्होंने वोट डाला और यहां पर उन्होंने मतदान किया श्रीकांत शर्मा ने। और इसके अलावा बाकी सीटों पर भी वोटिंग लगातार चल रही है। अभी तक 8% के तकरीबन वोट कुल मिलाकर के डाले गए हैं, जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से आंकड़ा आया है। और भी इस मामले में जो भी लगातार अपडेट्स आती रहेंगी, आज पूरे दिन मतदान को लेकर, वो हम आप तक पहुंचाते रहेंगे।